hallo everyone मैं हूँ मेखा आज मैं आपको clear करूंगी कि आपकी twins pregnancy में delivery कब تक हो जानी चाहिए क्योंकि twins pregnancy single pregnancy के पिछा बिल्कुल अलग होती है इसमें आपकी margin नहीं चलेगी कि आपका time complete हो गया फिर भी आप जो हे इसको extra बढ़ाती चली जा रही है इससे आपको और बेबी दोनों को ही बहुत जादा प्रॉब्लम्स हो सकती हैं तो मैं आपको सबसे पहले कलियर कर दू कि ट्वीन्स दिलिवरी का जो सही समय माना जाता है वो है 37 बीक्स के बाद में आपकी ट्वीन्स दिलिवरी हर हाल में हो जानी चाहिए फिर चाहे वो आपकी सी सेक्शन दौारा हो या फिर आपकी नॉर्मल दिलिवरी हो इससे कोई भी फरक नहीं पड़ता है क्योंकि जो ट्वीन्स होते हैं वो 37 बीक्स कंप्रीट होते होते बिलकुल मिच्योर हो जाते हैं एड उनके जो फेपड़े बगेरा भी होते हैं वो भी बिलकुल रेडी हो जाते हैं तो 37 बीक्स कंप्रीट होने के बाद में उनको और ज्यादा गर्बा वस्ताव में रखना बहुत जादा घातक हो सकता है क्योंकि twins होते हैं जिस बज़े से जो आपका uterus होता है जब वो full size के हो जाती है तो uterus में बिलकुल भी जगेर नहीं बसती है तो twins जो होते हैं वो एक दम से बिलकुल ही फसे फसे से last में रहने रखते हैं क्योंकि क्या होता है जिन twins को time पूरा होने के बाद भी बहुत लंबे समय तक गर्वासे के अंदर रखा जाता है तो उनमें कोई ना कोई अंग में defect आने की chance बढ़ जाते हैं या फिर उनके लिए कोई ना कोई problem create होती है एंड ऐसे twins को बाहर निकालने के बाद में भी उनको बचाना बहुत मुस्किल हो जाता है तो इसलिए आपको बिलकुल भी risk लेने की जरूरत नहीं है अब हम आपको clear करते हैं कुछ twins इस प्रकार के होते हैं जिनकी जो गर्ब नाल होती है वो अलग-अलग होती है तो ऐसे twins के delivery का जो सही समय होता है वो होता है 37 से लेकर के 39 weeks तक के बीच में हो जानी चाहिए 37 से पहले नहीं करनी चाहिए क्योंकि इससे पहले बच्चे अच्छे से mature नहीं हो पाते हैं जो एक ही गर्ब नाल से लिप्टे रहते हैं तो ऐसे twins के delivery का जो सही समय होता है वो 34 weeks से लेकर के 37 weeks तक के बीच में हो जानी चाहिए जैसे बहुत जादा टाइम नहीं लगना चाहिए अब मैं आपको एक बात और किलियर कर दू कि जो महिलाएं twins pregnancy में पूरी pregnancy बिलकुल स्वस्त रहती हैं उनको किसी भी तरीके की कोई गंबीर बीमारी नहीं होती है जैसे diabetes, high blood pressure या फिर कोई भी other problems नहीं होती है तो उनके जो twins होते हैं वो 37 weeks तक बिलकुल अच्छे से mature हो जात अब हम आपको कुछ पॉइंट और किलियर कर दें कि जो महिलाएं बिलकुल स्वस्त होती हैं उनके किसी भी प्रकार की कोई भी गंबीर बीमारी नहीं होती है इस्पेशली pregnancy के दौरान और उनके जो बच्चे होते हैं वो दोनों ही सही position में होते हैं बतलब वो दोनों ही जार बिलकुल कर सकती हैं कोई भी दिक्कत बाली बात नहीं होती है ऐसी महिलाओं को 37 हपते से जादर टायम भी लग चाता है थोड़ा बहुत एक दो हपते तो कोई दिक्कत नहीं आती है एंड ऐसी महिलाओं जिनको हाई ब्लड प्रेशर की सिकायत है या फिर उनको या फिर कोई भी गंभीर बीमारी है तो ऐसी महिलाओं की जो डिलिवरी है वो हर हाल में 37 वीक्स के बाद में तुरंत हो जानी चाहिए इससे ज्यादा रुकना उनके लिए सुरच्छित नहीं है एड ज्यादा टायम कीसना बच्चे के लिए भी बिलकुल घातक है तो ऐसी म हो जाती है एंड उनको जाड़ातर डॉक्टरों की जरूरत बिलकुल भी नहीं पड़ती है तो इसलिए आप इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आपको ट्विंस डिलिवरी के लिए सही समय पर सही डिसीजन लेना बहुत ज़ादा जरूरी है एंड आप नॉर्मल के चक्कर में ना बैठी रहें अगर आपके डॉक्टर आपको सजेश्ट करते हैं कि आपकी नॉर्मल डिलिवरी हो सकती है तब ही आप वेट करें अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज एक लाइक जरूर करें और साथ ही में सब्सक्राइब करने के साथ साथ बिल आइकन जरूर करते है अगले वीडियो में